326 मैंने आपका पत्र पढ़ा। आप भरोसा रखें कि जब तक आप पांच नाम का सिमरन कर रहे हैं तब तक किसी बात से डरने या परेशान होने की जरूरत नहीं। बड़े महाराज सावन सिंह जी ने आपको नाम दिया है, अतः उनके स्वरूप को फिर से याद करके उनका ध्यान करें। सिमरन और सतगुरु का ध्यान, ये दोनों किस प्रकार अंतर में हमारी रक्षा करते हैं, इसका अनुमान लगा सकना असंभव है। मैं आपकी भावनाओं को अच्छी तरह से समझ सकता हूं, क्योंकि पहले आपको कभी इस प्रकार के अनुभव नहीं हुए हैं। परंतु एक बार फिर आपसे यही कहूंगा कि जब भी आपको डर लगे या कोई परेशानी हो, खासकर जब डरावने दृश्य दिखाई दें, तो सिमरन की शक्ति को आजमा कर देखें। ऐसे दृश्यों का कारण पूर्व के संस्कार होते हैं। इससे पहले भी हमारे अनेक जन्म हो चुके हैं और इन सब जन्मों के संबंध हम पर अपना निशान छोड़ गए हैं। एक समय आता है, खासकर आध्यात्मिक मार्ग और उसमें भी संतों के मार्ग पर चलने वालों के लिए, जब ये पूर्व जन्मों के सगे संबंधी अपने फायदे के लिए उन पिछले संबंधों का अधिकार जमाने की कोशिश करते हैं। परंतु अगर आप उनमें दिलचस्पी ना लें और सिमरन करते रहें तो वे न आप पर किसी प्रकार का दबाव डाल सकते हैं, न आपको कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं और न ही आपको नीचे खींच सकते हैं। अपने सामने आने वाली किसी भी शक्ल या रूप में कोई विशेष रुचि न लें, बल्कि अपना ध्यान सिमरन में लगाए रखें। वे अपने आप गायब हो जाएंगे। आशा है कि इससे आपका मन संतुष्ट हो जाएगा। 327। हमें इच्छाओं से मुक्ति पानी चाहिए। संतमत के सिद्धांतों के अनुसार अपना जीवन यापन करते हुए हमें अपने रोज के जीवन में जो कुछ भी प्राप्त हो उसे संतोष पूर्वक स्वीकार कर लेना चाहिए, क्योंकि हमारे अपने ही कर्मों के अनुसार सब कुछ पहले से प्रारब्ध में लिखा हुआ है। इसी को परमात्मा के भाणे में रहना या उसकी मौज में रहना कहते हैं। परंतु इसका अर्थ ये नहीं कि हम हाथ पर हाथ धरकर बैठ जाएं और कर्म करना ही छोड़ दें। हमें अपने कर्तव्यों का पालन पूरी लगन और ईमानदारी के साथ करना चाहिए, परंतु उसका फल परमात्मा पर छोड़ देना चाहिए। अगर हम अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए प्रार्थना करते रहते हैं तो इससे न केवल हमें संसार से बांध कर रखने वाली जंजीर मजबूत होती जाती है, बल्कि हमें यहाँ बार बार वापस आना पड़ता है। अच्छे और बुरे दोनों तरह के कर्म इकट्ठे होने पर ही हमें मनुष्य जन्म मिलता है। इसलिए जीवन में हमें सुख और दुख दोनों ही मिलते हैं। अगर हम सुख या खुशी के समय प्रसन्न और दुख के समय दुखी या उदास होंगे तो हम हमेशा किसी न किसी वस्तु के लिए प्रार्थना करते रहेंगे और भक्ति के लिए हमें कोई समय नहीं मिलेगा, जबकि भक्ति के बिना हमारा आवागमन से छुटकारा नहीं हो सकता। भक्ति को पूर्ण करने के लिए तथा जन्म मरण के बंधनों से छुटकारा पाने के लिए जरूरी है कि हम मालिक की मौज में खुश रहें।
जब सत्संगी बहुत परेशान हो या दुविधा में हो तो उसे चाहिए कि भजन में बैठ जाए और अंतर में मार्गदर्शन के लिए प्रार्थना करे। परंतु सबसे अच्छी प्रार्थना तो मालिक से यही मांगना है कि वो हमें ताकत बख्शे कि जो कुछ हमारे प्रारब्ध में है उसे हम साहस, धैर्य और खुशी के साथ भुगत सकें। मैं आपकी कठिनाई को समझता हूँ। मनुष्य को अपने गुजारे के लिए कुछ न कुछ करना ही पड़ता है। जीवन एक बहुत बड़ा संघर्ष है। मैं यही सलाह दूँगा कि दोनों व्यवसायों में से आपको जो ज़्यादा पसंद हो उसे अपना लें और संत मत के सिद्धांतों को हमेशा याद रखें, चाहे आपका पेशा कुछ भी हो। जब भी आप उलझन में हों, भजन में बैठ जाएँ, सच्चे मन से अभ्यास करें और उसके बाद निर्णय करें। 328 शब्द धुन ही महत्वपूर्ण है। ये कर्मों को नष्ट करके हमें ऊपर ले जाती है। शिष्य के कर्मों के कर्ज को चुकाने में विभिन्न तरीकों से मदद करना तथा उनके कुछ अंश को अपने ऊपर ले लेना सदगुरु का कर्तव्य है। कृपया इस विषय में कोई चिंता ना करें। जब सिमरन द्वारा आपकी सुरत तारामंडल तथा सूर्य और चंद्र के मंडलों से ऊपर जाएगी तो आप अंदर सदगुरु के दर्शन कर सकेंगे। तीन सौ उनतीस। चिंता करने से किसी को न कभी मदद मिली है और न ही मिल सकती है, बल्कि चिंता हमारी इच्छा शक्ति तथा संकटों का सामना करने के सामर्थ्य को कमज़ोर बनाती है। ऐसी सभी परिस्थितियों में सत्संगी को अपनी तरफ़ से हर संभव प्रयास करना चाहिए और परिणाम सदगुरु की मौज पर छोड़ देना चाहिए। चिंता करने या घबराने की बजाय उसे सदगुरु की दया मेहर का आश्रय लेना चाहिए। परंतु आपके पति सत्संगी नहीं हैं, इसलिए आपके और उनके दृष्टिकोण में अंतर है। आपके यहाँ आने के बारे में मैं भी वही सलाह दूँगा जो आपको सरदार बहादुर महाराज जगत सिंह जी ने दी थी, और वो ये है कि एक नए स्थान पर आने से पहले जहाँ का बाहरी वातावरण या रहन सहन आपके अनुकूल ना हो, आपके अभ्यास में कुछ प्रगति कर लेनी चाहिए। ये बात कभी ना भूलें कि सदगुरु अमर हैं, वो हमेशा आपके साथ हैं। सदगुरु नाशवान शरीर नहीं हैं, वो शब्द हैं, एक लाफानी शक्ति हैं। 330 आपको याद होगा कि नामदान के समय आपने शाकाहारी भोजन पर दृढ़ रहने का वचन दिया था। ऐसी भूलों से बुरे कर्म इकट्ठे होते हैं, जिनकी वजह से आत्मिक उन्नति में अधिक देर लगती है। जैसा अब आप खुद महसूस कर रही हैं, आपकी तकलीफ़ का कारण पौष्टिक भोजन की कमी नहीं, बल्कि मानसिक तनाव तथा चिड़चिड़ापन था। हज़ारों हिंदुस्तानी जो कठिन शारीरिक श्रम करते हैं तथा कई लोग जो सेना में हैं और सीमाओं पर युद्ध लड़ते हैं, शुद्ध शाकाहारी भोजन ग्रहण करते हैं और उनकी सेहत बहुत अच्छी है। लेकिन फिर भी देर आयत दुरुस्त आयत, अर्थात देर से सुधर जाना ना सुधरने से कहीं बेहतर है।
अब जब आपको अपनी भूल का एहसास हो गया है और सदगुरु ने कृपा करके आपको वापस सही भोजन पर आने का उत्तम अवसर प्रदान किया है तो आपको चाहिए कि इस भोजन पर दृढ़ रहें तथा इस अवसर का पूरा लाभ उठाएँ। अगर आप अपनी इच्छा शक्ति का प्रयोग करें तथा इस भोजन पर रहने का पक्का फैसला कर लें, खासकर अब जब आपके पति भी शाकाहारी हैं, तो न केवल आप अपने अभ्यास में उन्नति करेंगी, बल्कि आपके स्वास्थ्य में भी सुधार होगा। अगर फिर भी भोजन के बारे में कुछ कठिनाई उत्पन्न होती है तो उसका कारण खाने की चीज़ों का गलत चुनाव या उनका अनुचित मेल है, और इसके लिए शाकाहारी भोजन से मांसाहारी भोजन की ओर जाने की कोई आवश्यकता नहीं। शाकाहारी भोजन में बहुत सी अच्छी और पौष्टिक वस्तुएँ हैं, परंतु ज़रूरी नहीं कि जो चीज़ एक व्यक्ति के लिए ठीक हो वो दूसरे के लिए भी ठीक हो। इसलिए आसानी से हजम हो जाने वाली चीज़ों का चुनाव करें। ये काम बहुत आसान है, इसके लिए सिर्फ थोड़ी सी समझदारी की ज़रूरत है। 331 शब्द और सतगुरु में विश्वास और प्रेम ही संतमत का आधार है। इसके बाद आता है सतगुरु की मौज में रहना। ये गुलामी या पराधीनता का समर्पण नहीं, बल्कि प्रेमपूर्ण समर्पण है। इस समर्पण के बाद हमारे कार्यों का प्रेरणा स्रोत बदल जाता है और हम अपने मन की इच्छा से कार्य करने की बजाय मालिक या सदगुरु की इच्छा में रहते हुए कार्य करते हैं। इससे आत्मा का परमात्मा के साथ मिलाप हो जाता है, मन की हुकूमत खत्म हो जाती है और मालिक का राज्य हो जाता है। इसके लिए संघर्ष करना पड़ता है। ये अंत तक चलने वाली कठिन लड़ाई है, परंतु इसके बाद आने वाली महान सफलता के विषय में भी तो जरा सोचिए। प्रेम और विश्वास के साथ अभ्यास में जुटे रहें, धीरे धीरे सिमरन का समय बढ़ाते जाएँ और सिमरन के बाद शब्द को सुनें तथा उसमें लीन होने की कोशिश करें। अंत में शब्द ही आपको इस माया में संसार से ऊपर ले जाएगा। 332 ये जानकर बहुत खुशी हुई कि अब आपको संसार के मिथ्या पदार्थों में कोई रुचि नहीं रही और आप रोज सुबह तीन बजे से लगातार तीन घंटे भजन सिमरन कर रहे हैं। तो भी मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि संत मत हमें अपने कर्तव्यों से भागने का नहीं, बल्कि उन्हें पूरा करते हुए संसार की चमक दमक और आकर्षण से मन को हटाने का उपदेश देता है। संसार में रहते हुए अपने कर्तव्य और जिम्मेदारियाँ निभाते हुए भी भजन सिमरन द्वारा हम इन बातों से ऊपर उठ सकते हैं। जब हमारा मन शांत हो और हम सांसारिक आकर्षणों और लगावों से परेशान न हों, तभी हम शांतिपूर्ण स्थान में हैं। शांति अंतर से ही प्राप्त होती है। 333 इंद्रियों द्वारा ही हमारा ख्याल बाहर फैलता है और हमारा बाहरी जगत से संबंध जुड़ता है। इस प्रकार बाहरी जगत से संबंध होने पर हमारे अंदर विचार, लगाव और स्मृतियाँ पैदा होती हैं और वे हमें इस माया में संसार से बाँध देती हैं। सिमरन द्वारा धीरे धीरे अंतर में एकाग्रता बढ़ती जाती है। हम एकाग्रता की प्राप्ति में जितना अधिक सफल होते हैं, स्वयं को उतना ही मज़बूत महसूस करते हैं और उतना ही अधिक हम विचारों और स्मृतियों से ऊपर उठने में समर्थ होते हैं। पूरी लगन और दृढ़ता के साथ इसका अभ्यास करें और यदि कोई कठिनाई हो तो लिखने में संकोच न करें। तीन सौ चौंतीस। सबका समय निश्चित है और जब वो समय आएगा, हम अवश्य ऊपर जाएँगे। ये सच है कि मन और माया हमारा रास्ता रोकते हैं, परंतु अगर हम प्रेम पूर्वक भजन सिमरन करते रहें तो हमारा कार्य काफ़ी आसान हो जाता है तथा हमारी कठिनाइयाँ दूर हो जाती हैं। सतगुरु के लिए भी ऐसे शिष्यों की सहायता करना आसान होता है। सबसे ज़रूरी बात तो नौ द्वारों को खाली करके अपनी सुरत या चेतना को समेट कर आँखों के केंद्र पर लाना है। तभी ऊपर जाना तथा तारे, सूर्य, चंद्र आदि को देखना संभव होगा। जब हम सदगुरु के ज्योतिर्मय स्वरूप तक पहुँच जाते हैं तो हम अपने स्थूल शरीर में नहीं, बल्कि सूक्ष्म शरीर में होते हैं और वो वातावरण हमारे अनुकूल होता है। इसी प्रकार और ऊपर जाने पर जब हम कारण मंडल में पहुँचते हैं तो हमारी आत्मा पर केवल कारण शरीर का आवरण होता है और इसलिए उसे वहाँ किसी प्रकार की कठिनाई नहीं होती। परंतु शिष्य के लिए सबसे ज़रूरी काम तो ये है कि वो प्रेम और लगन के साथ अभ्यास करता रहे और शब्द से जुड़ जाए। जब आप शब्द में लीन हो जाएँगे तो वो आपको ऊपर ले जाएगा तथा सब कठिनाइयाँ दूर हो जाएँगी। ये बात बड़ी उत्साहवर्धक है कि आप अपने अभ्यास के समय को बढ़ाकर तीन घंटे तक लाने में सफल हो गए हैं। अब आपको अपने ध्यान को अधिक से अधिक समय तक आँखों के केंद्र पर स्थिर रखने की कोशिश करनी चाहिए। बाकी काम अपने आप हो जाएगा। सारवचन तथा परमार्थी पत्र को पढ़ने से सहायता मिलती है और अभ्यास के समय एकाग्रता प्राप्ति में आसानी होती है। 335 जिस प्रकार स्थूल संसार में व्यायाम से शरीर के अंग पुष्ट होते हैं, उसी प्रकार आध्यात्मिक जगत में मानसिक वृत्तियों के संयम तथा सही अभ्यास द्वारा मन निर्मल और मज़बूत बनता है, बशर्ते कि ये अभ्यास लगन और विश्वास के साथ किया जाए। सदगुरु जानते हैं कि शिष्य अभ्यास में कितनी मेहनत और कोशिश कर रहा है, वो उसकी देखभाल करते हैं और ज़रूरत पड़ने पर उसकी सहायता करते हैं। यद्यपि आत्मिक विकास की कमी के कारण शिष्य को इसका पता नहीं चलता।
मैं आपको यही सलाह देना चाहूँगा कि सबसे पहले ये याद रखें कि हम यहाँ थोड़े समय के लिए आए हैं और हमारा उद्देश्य ये होना चाहिए कि हमें जो मनुष्य शरीर प्रदान किया गया है तथा जो अनुकूल परिस्थितियाँ मिली हैं, उनका अधिक से अधिक लाभ उठाएँ। ये तभी अच्छी तरह किया जा सकता है जब हम सांसारिक कर्तव्यों को ईमानदारी और पूरे सामर्थ्य के साथ निभाते हुए अधिक से अधिक समय भजन सिमरन में लगाएँ। सिमरन और शब्द का सुनना इस संसार में सबसे आवश्यक है और यही वो सर्वोच्च लाभ है जिसे मनुष्य यहाँ प्राप्त कर सकता है। ये तो लेने वाले पर निर्भर है कि वो कहाँ तक इस दात का फ़ायदा उठाता है। 336 हर धर्म और हर साधना के मार्ग में आत्म संयम पर ज़ोर दिया गया है। आत्म संयम का अभ्यास मन की दृढ़ता तथा इच्छा शक्ति के साथ करना चाहिए। क्रोध से होने वाले नुकसान को हमेशा याद रखना चाहिए। क्रोध में आकर मनुष्य स्वयं पर नियंत्रण खो बैठता है और बर्बादी की ओर चल देता है। क्रोध में मनुष्य शांतिपूर्वक और धैर्य के साथ भले बुरे का विवेक नहीं कर सकता तथा उसे परमार्थ और स्वार्थ दोनों में नुकसान उठाना पड़ता है। ऐसी भावनाओं पर विजय पाने का सबसे अच्छा उपाय पाँच नाम का प्रेम पूर्ण सिमरन है। सिमरन न केवल प्रतिदिन अभ्यास के समय ही करना चाहिए, बल्कि जब भी मन में क्रोध आता महसूस हो, तुरंत ध्यानपूर्वक करीब पाँच मिनट के लिए सिमरन करना चाहिए। इससे क्रोध की सुलगती आग शांत हो जाएगी। जितना ख्याल को अंतर की ओर मोड़ेंगे, उतना ही इन बातों से छुटकारा मिलेगा तथा आत्मसंयम प्राप्त होगा। तीन सौ सैंतीस। आपका भावपूर्ण पत्र मेरे सामने है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जहाँ तक आपकी रूहानी तरक्की का सवाल है, आपकी उच्च शिक्षा की कमी इसमें किसी प्रकार से भी रुकावट नहीं है। पूरी तरह अनपढ़ व्यक्ति भी अगर इस शिक्षा का प्रेम और विश्वास के साथ पालन करता है तो एक शिक्षित किंतु इन गुणों से रहित मनुष्य की तुलना में कहीं अधिक तरक्की कर सकता है। सांसारिक पद या श्रेणी का महत्व केवल सांसारिक बातों में ही है। आप बिना किसी हीन भाव के पहले की तरह सत्संग में जाते रहें। अब आपके प्रश्नों को लेते हैं। पहला, अंगूठे को बाएँ कान में हल्के से परंतु दाहिने कान में अच्छी तरह सटा कर रखना चाहिए ताकि बाहर की आवाज़ें सुनाई न दें। परंतु अंगूठे को इतने ज़ोर से भी न दबाएँ कि दर्द होने लगे। जब आप शब्द सुनने के लिए बैठें तो अपना ख्याल आँखों के केंद्र में रखें तथा उस समय सिमरन न करें। दूसरा, अभ्यास के लिए ताकत और मदद की प्रार्थना करना ठीक है। तीसरा, सांसारिक बातों के लिए आपका कोई सहायता न मांगना बिल्कुल ठीक है। जब सत्संगी प्रेम और श्रद्धा के साथ भजन सिमरन में लगा रहता है, तब उचित सीमा तक उसे अपने आप सहायता मिलती रहती है। तीन सौ अड़तीस।
जहाँ तक आपके भजन सिमरन का सवाल है, इस मार्ग पर सबकी प्रगति समान गति से नहीं होती, परंतु प्रगति होती ज़रूर है, चाहे हमें उसका पता न भी हो। कोई भी प्रयत्न कभी व्यर्थ नहीं जाता। हर एक महीने ये जानने की कोशिश किए बगैर कि कहाँ तक प्रगति हुई है, सत्संगी को नियमित रूप से प्रेम पूर्वक अभ्यास में लगे रहना चाहिए। इस मार्ग पर आगे बढ़कर तीसरे तिल के नज़दीक आने पर या काफ़ी अच्छी एकाग्रता हो जाने पर प्रगति का पता अपने आप चल जाता है। मन की आदत है कि वो कभी भी एक जगह टिक कर नहीं बैठता, परंतु उसे वश में करना चाहिए और जहाँ तक हो सके ध्यान को आँखों के केंद्र पर स्थिर करना चाहिए। अगर ख्याल बाहर जाए और ये बाहर अवश्य जाएगा तो बगैर किसी चिंता के उसे बार बार वापस लाना चाहिए। ये क्रिया निरंतर जारी रखनी चाहिए। कभी कभी अभ्यासी को नब्ज का चलना सुनाई देता है, परंतु इसके बारे में चिंता न करें। अपने ध्यान को आँखों के केंद्र पर स्थिर रखें, सब कुछ ठीक हो जाएगा। कभी कभी अंगूठों द्वारा कानों में ज़्यादा दबाव डालने की वजह से भी ऐसा हो सकता है। दबाव किसी प्रकार का भी नहीं होना चाहिए। बिना किसी तनाव के आराम से बैठना चाहिए। जो शब्द सिर की चोटी से आता हो, उसे सुनना चाहिए। परंतु जो कुछ भी बाएँ कान की ओर से आता प्रतीत हो, उसकी ओर बिल्कुल ध्यान नहीं देना चाहिए। शब्द सुनते समय ये छानबीन करने की कोशिश न करें कि कौन सा शब्द सुनाई दे रहा है। जो भी शब्द सुनाई दे, उसे अथवा उसमें से निकलने वाले अगले शब्द को ध्यान से सुनें। इस कार्यक्रम पर करीब एक दो महीने तक चलें। उसके बाद अगर ज़रूरत हो तो फिर से लिख सकते हैं। शुरू शुरू में सबसे ज़रूरी चीज़ सिमरन है और शब्द को सुनने के अभ्यास में बैठने से पहले सिमरन को पूरा समय देना चाहिए। तीन सौ उनचालीस। भटकते रहना मन का स्वभाव है, परंतु हमें उसे बार बार वापस लाना चाहिए। हमें अपने मन से कह देना चाहिए कि बाहर की ओर ले जाने वाली बातों को भजन का समय पूरा हो जाने के बाद देखा जाएगा। प्रेम के साथ सिमरन करने से मन धीरे धीरे स्थिर हो जाता है। मेहनत और लगन के साथ अभ्यास करना ज़रूरी है और सबसे आवश्यक बात है अभ्यास में नियमितता। 340 ये खुशी की बात है कि आपका सारा परिवार संत मत में आ गया है। इसके फलस्वरूप सिर्फ़ सांसारिक बातों में ही नहीं, बल्कि आध्यात्मिक प्रयासों में भी परस्पर सहयोग की भावना उत्पन्न होनी चाहिए। आवागमन के चक्कर तथा काल के जाल से मुक्ति पाने का सौभाग्य मनुष्य जन्म में ही प्राप्त होता है। मुझे खुशी है कि आप इस विचार से सहमत हैं। अब बहुत कुछ आपकी मेहनत, भक्ति भाव तथा भजन सिमरन में नियमितता पर निर्भर है। जो स्वयं अपनी मदद करते हैं, सदगुरु भी हमेशा उनकी मदद करते हैं। सदगुरु की सबसे उत्तम सेवा शब्द से जुड़ना तथा अंतर में जाना है। 341 संत मत जीवन भर चलते रहने वाला कार्य है। थोड़े से समय में असाधारण फल की आशा नहीं करनी चाहिए, बल्कि अपना भजन सिमरन लगन और प्रेम के साथ करते जाना चाहिए। नियमितता बहुत ज़रूरी चीज़ है। नियमित सिमरन से शब्द को पकड़ने में आसानी होती है। डर की जिस भावना का आपने ज़िक्र किया है, वो अस्थायी है। जब आप अपना ध्यान दोनों भावों के बीच में रखने में सफल हो जाएँगे तो ये डर धीरे धीरे दूर हो जाएगा। जब भी आप किसी प्रकार का भय महसूस करें तो याद रखें कि आप अकेले नहीं हैं, सदगुरु हमेशा आपके साथ हैं। उस वक्त थोड़ी देर पाँच नाम का सिमरन करें। जहाँ तक आपकी नौकरी का सवाल है, आपको अपने कर्तव्य का ईमानदारी और मेहनत के साथ पालन करना चाहिए। साथ ही संत मत के सिद्धांतों को हमेशा याद रखना चाहिए। जहाँ तक आपकी माताजी और आपके मित्र का प्रश्न है, अगर आप देखें कि उनकी संत मत में दिलचस्पी है तो इस बारे में सरसरी तौर पर उनसे बात कर सकते हैं तथा उन्हें संत मत की पुस्तकें दे सकते हैं। परंतु संत मत में रुचि पैदा करने का सबसे अच्छा तरीका खुद के जीवन को इस प्रकार ढालना है कि वे इस परिवर्तन से प्रभावित हों और अपने आप इस मार्ग की ओर आकर्षित हों। 342 ये बहुत अच्छी बात है कि आप अभ्यास शुरू करने से पहले मन से साफ साफ कह देते हैं कि इतने साल तक उसने 24 घंटे जो चाहा वो किया, पर अब उसे भी वापस अपने देश जाने के लिए आत्मा का साथ देना चाहिए। इसीलिए रूहानी अभ्यास के लिए नियत किए गए समय में आप उसकी ओर कोई ध्यान नहीं देंगे। अपने इस निश्चय पर दृढ़ रहें और जब तक आप अभ्यास में बैठे हों, मन चाहे कोई भी छल या शरारत करे, उसकी ओर ध्यान न दें। ये कोई छोटा काम नहीं है। सार वचन वार्तिक स्वामी जी महाराज के सत्संगों में से चुने हुए वचनों का संकलन है और पुरी साहब की पुस्तक मिस्टिसिज्म द स्पिरिचुअल पाथ में बड़े महाराज सावन सिंह जी के सत्संगों में से लिए हुए अंश शामिल किए गए हैं। कुछ सत्संगों के अंग्रेजी अनुवाद भी यहाँ से समय समय पर प्रतिनिधियों को भेजे जाते हैं, जो वे आपको तथा अन्य सत्संगियों को पढ़ने के लिए खुशी से दे देंगे। परंतु सबसे ऊँचा सत्संग तो सत्संगी का आंतरिक आध्यात्मिक अभ्यास है। सारा भेद शरीर के आँखों से ऊपर वाले भाग में छिपा हुआ है और सत्य की खोज अंतर में वहीं करनी है। इसलिए मन को बाहरी संसार से ही नहीं, बल्कि आँखों के निचले हिस्से से भी समेटकर तीसरे तिल में स्थिर करना चाहिए। 343 चाहे थोड़े समय के लिए ही सही, यदि उस आत्मा को जागृत करने, उस उच्च चेतना को प्राप्त करने तथा अपने अहम को छोड़ने का प्रयत्न करें तो ये बहुत अच्छी बात है। हमें इस प्रकार की रहनी को अपनाने की प्रतिदिन निरंतर कोशिश करते रहना चाहिए।
जो लोग भजन सिमरन नियम पूर्वक करते हैं, उनमें प्रेम, दया और करुणा की भावनाएँ अपने आप आ जाती हैं और इन भावनाओं का विकास करने में उन्हें कोई कठिनाई नहीं होती। तीन सौ चवालीस। हाँ, नामदान से मनुष्य का जीवन के प्रति दृष्टिकोण पूरी तरह बदल जाता है। वास्तव में जीवन शुरू ही नाम मिलने के बाद होता है। नाम मिलने से पहले हमारे सभी प्रयत्न, चाहे वे अच्छे रहे हों या बुरे, हमें संसार के जाल में और अधिक फंसाते हैं। अब आपको मुक्ति का मार्ग दिखा दिया गया है और आपको चाहिए कि प्रेम और श्रद्धा के साथ पूरी मेहनत करें। बाकी सब कुछ मालिक खुद करेगा। तीन सौ पैंतालीस। ये बहुत अच्छी बात है कि द्वेष की भावना का स्थान प्रेम और प्रशंसा की भावनाओं ने ले लिया है। विरोधात्मक और द्वेषपूर्ण भावनाएँ सबसे पहले उन्हीं को हानि पहुंचाती हैं जो ऐसी भावनाओं को मन में स्थान देते हैं। प्रेम, संतोष, दूसरों के गुणों की प्रशंसा अच्छे गुण हैं और हमें सुख और शांति देते हैं। सेवा करने के आपके प्रस्ताव के लिए धन्यवाद। खोए हुए शब्द अर्थात आंतरिक शब्द का अभ्यास तथा उसकी प्राप्ति ही सबसे बड़ी सेवा है और ये जीवन भर का कार्य है। डॉक्टर जॉनसन ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक the path of the masters में मेसानिक लॉज वालों के खोए हुए शब्द की कई बार चर्चा की है। डेरे में अपने निवास के समय उन्होंने हुजूर महाराज जी के आदेश के अनुसार बड़ी लगन के साथ शब्द अभ्यास किया था। आशा है आप भी इस खोए हुए शब्द को पाने के लिए नियमित रूप से अभ्यास कर रहे होंगे, जो सत्संगियों के लिए खोया हुआ शब्द नहीं है। तीन सौ छियालीस। ऐसे किसी भी कार्य को करने की इजाज़त है जो ईमानदारी के साथ किया गया हो, जो किसी ज़रूरत को पूरा करे तथा जिसको करने में संतमत के सिद्धांतों की अवहेलना ना होती हो। संतमत रोज के कामकाज में बाधा नहीं डालता, बल्कि ये हमें सांसारिक कार्यों को पूरा करते हुए भजन सिमरन के लिए नियमित रूप से समय देने की प्रेरणा देता है। जहाँ तक आपकी माताजी का सवाल है, हमारे दुख हमारे अपने कर्मों से पैदा होते हैं और उन्हें भोग कर ही हम अपने कर्मों के कर्ज को चुकाते हैं। फिर भी आपको उनकी सेवा करनी चाहिए और जो भी इलाज हो सके करवाना चाहिए। तीन सौ सैंतालीस। ये अच्छा है कि आपको बाईं ओर से शब्द सुनाई नहीं देता, परंतु ये समय समय पर सुनाई दे सकता है। बाईं ओर से आने वाली किसी भी आवाज़ की ओर कभी ध्यान नहीं देना चाहिए, चाहे वो घंटे की आवाज़ ही क्यों ना हो। पैरों के अंगूठों और अंगुलियों में सुइयों के चुभने जैसा दर्द शरीर के निचले भाग में से सुरत के समेटने के कारण महसूस होता है।
जैसे जैसे सिमटाव बढ़ेगा, शरीर का ऊपरी भाग भी सुन्न होना शुरू हो जाएगा। परंतु ये अस्थायी होता है और अभ्यास का समय पूरा होने पर पहले की तरह चेतना और शक्ति शरीर में वापस आ जाती है। इसलिए इसमें डरने की कोई बात नहीं है। आत्मा के सिमटाव से होने वाले इस दर्द पर एक बार विजय पा लेने पर ये धीरे धीरे कम होता जाता है और अंत में सिमटाव में बिल्कुल भी दर्द नहीं होता और तब अभ्यासी अपने पूरे शरीर को जब चाहे बगैर किसी दर्द या कष्ट के खाली कर सकता है। निसंदेह इसमें काफ़ी समय लगता है और यह अभ्यासी की मेहनत तथा उसके पिछले कर्मों पर निर्भर करता है। हवा में उड़ने या तैरने का अनुभव भी अच्छा है। तीन सौ अड़तालीस। आपके साढ़े चार वर्षीय पुत्र ने इस ओर जो रुचि दिखाई है, उस पर मुझे कोई आश्चर्य नहीं हुआ। बच्चे अपने माता पिता का अनुसरण तथा उनकी नकल अपने आप ही करने लगते हैं। इस प्रकार आप उसे उत्तम विद्या और उत्तम अवसर प्रदान कर रहे हैं। समय आने पर उसे नाम भी मिलेगा। जैसा आप जानते हैं, मनुष्य में बुद्धि और विवेक का इतना विकास होना चाहिए कि वो अपने लिए किसी भी बात का फैसला खुद कर सके और किसी निर्णय पर पहुँच सके। परंतु तब तक के लिए आप उसे नाम तथा अभ्यास की विधि बताए बगैर संत मत या संतों की महिमा और महत्व के बारे में प्रेम पूर्वक कुछ बता सकते हैं। अगर वो पालथी लगाकर बैठता है या भजन के आसन में बगैर मुँह पर हाथ रखे बैठता है, जैसे छोटे बच्चे कई बार खेल खेल में करते हैं तो उसे बढ़ावा दें, क्योंकि इससे उसे इस प्रकार बैठने का अभ्यास होगा जो आगे चलकर लाभप्रद होगा। आसनों को अच्छे स्वास्थ्य के लिए व्यायाम के रूप में प्रोत्साहन दिया जा सकता है, उन्हें आध्यात्मिक महत्व देने की ज़रूरत नहीं। वास्तव में सभी प्रकार के योगासनों और व्यायामों के प्रति यही रुख अपनाना चाहिए। तीन सौ उनचास। हम इस संसार में अपने कर्मों के अनुसार एक निश्चित उद्देश्य से आते हैं, परंतु हमें मनुष्य जन्म एक विशेष उद्देश्य की पूर्ति के लिए मिला है। वो उद्देश्य ये है कि हमें सदगुरु से मिलने का सौभाग्य प्राप्त हो सके, हम शब्द से जुड़ सकें तथा शब्द के अभ्यास द्वारा अपने निज धाम लौट सकें जहाँ से हम आए थे। ये महान उपलब्धि केवल मनुष्य जीवन में ही संभव है। इसलिए हमें इस संसार में इस प्रकार रहना चाहिए कि इस महान उद्देश्य के सामने हमें सब बातें महत्वहीन या गैर ज़रूरी प्रतीत हों। हमें दुनिया में रहना है, पर दुनिया के बनकर नहीं रहना है। हमें इस संसार में रहना है, अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना है, अपने कर्तव्यों का पालन करना है, परंतु ना तो किसी वस्तु से मोह करना है और ना ही किसी बात से प्रभावित होना है। यही हमारा आदर्श है और हम जितना अधिक भजन सिमरन करेंगे, उतने ही इस आदर्श के नज़दीक होते जाएँगे।
शरण लेने से अभिप्राय है कि हम संतमत के सिद्धांतों पर दृढ़ रहते हुए अपने पूरे सामर्थ्य से अपने कर्तव्यों का पालन करें और फिर परिणाम सदगुरु या शब्द पर छोड़ दें। इस बात की चिंता न करें कि क्या होगा। शरण लेने का अर्थ शब्द की शरण लेना तथा अपने आप को शब्द के हवाले कर देना है। शब्द ही असली सदगुरु है, हमें उसी की शरण लेनी है, किसी स्थूल शरीर की नहीं। हमें चाहिए कि लगातार अभ्यास द्वारा हम न सिर्फ़ शब्द के साथ जुड़ जाएँ, बल्कि अपने आप को उसमें लीन कर दें, ताकि वो हर परिस्थिति में हर प्रकार से हमारी पूरी देखभाल कर सके। आप और अधिक एकाग्र होने का यत्न करें। एकाग्रता बढ़ने पर सुरत या चेतना की धारा शरीर से सिमटेगी। शुरू शुरू में कम से कम शरीर के नीचे के हिस्सों से सिमटेगी और जो अंधकार आपको इस समय दिखाई देता है वो प्रकाश में बदल जाएगा। ये पाँच नाम के लगातार और एकाग्रता से किए गए सिमरन द्वारा हो सकेगा। दिन के बाकी समय में भी जब मन खाली हो, बगैर आँखें बंद किए मन ही मन सिमरन करते रहने की आदत डालनी चाहिए। इसके फलस्वरूप जब नियमित समय पर अभ्यास में बैठते हैं तो सिमटाव और एकाग्रता में आसानी होती है। 350 रास्ता सिर्फ़ तब तक ही मुश्किल है जब तक मन वश में नहीं आता। एक बार अंतर में शब्द के संगीत के साथ जुड़ जाने पर सुरत बाहर आना और बाहरी संगीत सुनना नहीं चाहेगी, चाहे वो कितना ही मधुर क्यों ना हो, पर इसमें समय लगता है।